हम सिव विवाह की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं पावन मुद्ह zac संगे सम्भू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना धूके ना तिर जे खों ले ना तुम हो ना धूके ना तेरी जेर हो भूले ना पूर्व काल में रजन लगे जब रम्हा जी स्रिष्टी उनकी भौह से प्रकट होई थी एक सुन्दर यूती ब्रम्हा जी ने दिया उसको संझ्या देवी ना प्रम्हा जी को किया उसने हाथ जोड प्रणा फिर इक युवक प्रकट हुआ है लिये पुष्प के बाद प्रम्हा जी ने दे दिया उसको काम देव फिर ना हाथ जोड बोला ये वक है पिता सिरी बत लाए क्या सेवा है मेरे लायक आप मुझे समझाए दम्हा जी फिर काम देव को ये बत लाते है पावन कथा सुनाते है माता सति संग जो संभो जब ब्याह रचाते है हम कथा सुनाते है तुम हो ना तो के ना तीजे हो भोले ना बोले काम देव से रम्हा काम ऐसा कर दो सभी बाडियों में तुम जाकर प्रेम काम भर दो ब्रह्मा जी के पास थे बैठे जितने रिसी मुनी आज बाड में काम देव के सत्ती है भर दी काम देव माने जो ब्रह्मा ने वचन कहे अपने बाड वहाँ बैठे हुए रिसियों पर चला दिये ब्रह्मा संग फिर सारे रिसिगण हुए है कामा तुल नजर परी संध्या देवी पर देख गई वो डेव सभी रिसिगण और ब्रह्मा मुझ से क्या चाहते है पावन कथा सुनाते है माता सति संग स्यों संभो जब व्याहर चाते है हम कथा सुनाते है तुम हो ना तुके ना दिल जै ओ भूले ना उनकी नौम द्रिष्टी संध्या सहन कर पाई पिता समान वो मान रहे थी लाज बड़ी आई मुनिवसिट की आग्या लेकर वो वन में आई भोले जी को किया पसंद और देने लगी दुहाई भोले जी क्या दोस है मेरा इतना जरा बताओ मुक्ती का भी कोई रास्ता आप मुझे समझाओ कहने लग भोले प्रम्हा ने अच्छा नहीं किया उचित समय आने पर उनको कर्म कि मिले सजाओ एक उपाए वो संध्या को फिर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सूशंभो जब प्याहे रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना तिर जे हो भूने आ तुम हो ना तु के ना तिर जे ओ भूने आ में द्यार इस परवत नीचे यक्चे रहे हैं कर हवन कुंड की बनो आहोती तुम तो वहां जा कर मुख्ष प्राप्ती को संध्या तुम फिर तो पाओगी में द्यार इसी की पुत्री बन कर फिर तुम आओगी जाकि हिमाले पर पत पर फिर तप करना तुम घो तच्छ की पुत्री सती रूप में होगा जन्मिक आओ त्रेता युग के आरंभ तक तुम ये कर पाओगी एक बड़ा योग वर फिर तुम देवी पाओगी इतना कहकर अंकर धान भोले हो जाते हैं पाओवन कथा सुनाते हैं माता सति संगसु संभू जब प्याहर चाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो नातो के ना पिर जय हो भोले ना तुम हो नातो के ना पिर जय हो भोले ना ब्रह्मा के उस कर्म का फिर भोले को आया त्या प्रम्ह लोक में जा करके फिर उनका किया अपमान कहने लग क्या प्रम्हा जी तुम्हे लाज नहीं आई खुद की ही पुत्री पर का मुक नजरे दोडाई फिर अपमान का बदला प्रम्हा जी ने लेना चाहा काम देव को बुला पास उनको ये समझाया भोले जी की देह में जाकर करो काम संचाय भुला नहीं पाया मैं भोले का किया दुर्व्योहा लेके रति को काम देव कैलास पे आते हैं आवन कथा सुनाते हैं माता सति संग स्यू संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना थो के ना तीजे हो भूले ना तुम हो ना थो के ना तीजे हो भूले ना बोले पे पर काम देव काना कुछ असर हुआ आतर प्रम्हा जी से वो तो मांगने लगे छमा ब्रम्हा जी कुछ सोचके हैं विष्णू के पास आए विष्णू जी ने फिर ब्रह्म्हा को दिया हैं पतलाए उचित नहीं है ब्रह्म्हा जी भूले से छल करना खोकित जो बोले हो गए तो पड़े डंड भरना हम दोनों ही जाकर भोले जी को समझाते हैं हुआ हमारा आप भी क्यो ना प्याह रचाते हैं करके विचार ये वो भोले के पास में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सु संभू जब प्याह रचाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना देरी जे हो भोले ना तुम हो ना दो के ना देरी जे हो भोले ना बोले ब्रह्मा विश्नो बोले इतनी विंती हैं पिने अरे धांगनी नहीं किसी को मुक्ती मिलती हैं हम जैसे ही आपको भी अब व्याह रचाना होगा तच्छ प्रजापति की पुत्री को अब अपनाना होगा बड़े घोर तपसे हैं उन्होंने कन्या ये पाई और नहीं कोई आदिसत्ती सती रूप में है आए बोले जी ने मान लिया प्रम्भा विष्णु का कहां धूम धाम से सती की संग में हुआ भोले का विवा भूत प्रेत भी भोले की बाहरात में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना तीजे हो लेना तुम हो ना तो के ना तीजे हो लेना तीन लोक में सिव विवाह की हो रही है जरचा तेवी तेव सबसीस जुकाए करे पुस्प वरसा स्यू मैं हो गया था भग तो ये सारा ही संसा कूज रही शहनाई शूकी हो रही जै जै का फिर तो घड़ी विदाई की भी आही जाती है पिता तक्ष को छोड सती स्यू को अपनाती है दूला रूप में खूब सजे है भोले भंगारी देख रहा संसारी शूकी लीला है नारी सती को लेकर संग फिर वो कैलास पे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब ब्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुके ना तिर जय हो भोले ना तुम हो ना तुके ना तिर जय हो भोले ना साथ सती के एक दिन वो टन दगवन आते हैं राम लखन सीता की खोज में उन्हें दिख जाते हैं दूर से देखा भोले ने तो किया उन्हें प्रना बोली सती किये बोले ये तो मानो है या साधारन मानों के आगे आप कसी से जुका भोले जी मुझे को बत लाए इसमें धेद है क्या बोले ने फिर माता सती को सत्य है वचन सुनाए खुद स्री विश्नू राम वतार में लेके जन्म है आए किसी लिए हम सिरी राम को सिस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिउ संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तिर जे हो बोले ना बोले की बातों का सबी को न विश्वास हुआ लूंगी परिच्छा मैं इनकी मन में है प्रडे किया सीता मा का रूप बना के राम के पास है आई सिरी राम ने आदर से अपनी गर्दन है जुकाई बोले माता ये क्या आपके मन में आया है छोड़िक भोले को सीता का रूप बनाया है सुनके राम के वजनों को उन्हें लाज बड़ी आई मागी माफी भोले से बड़ी वो तो पच्चताई भोले सती का फिर सारा संदेह मिटाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दूके ना तीजे हो भोले ना फिर पर्याग में सब मुनियों ने महायक्य है किया ब्रम्हा विष्णु भोले और दक्ष लिये यक्य में बुला ब्रम्हा विष्णु और मुनियों ने दक्ष को किया परणा लेकिन भोले जीन दिया ना उनकी और कोई ध्याँ राजा दक्ष को भोले की ना पात पसंद आई लगे सोचने क्यूं कुत्री मैंने इन संग ब्याही महा यक्य लाजा तक्ष ने फिर तो करवाया अभी को भेजा लियों ताना बोले को बुलवाया बोली सिउसे सती के हम भी यक्यम जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिउसंभू जब जाहर चाते हैं अम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तीजे हो बूले ना तुम हो ना दो के ना तीजे हो बूले ना कहने लगे बोले मेहमान जो होते बिना बुलाएं होता ना सम्मान कहीं ये तुम्हें रहे समझाएं लेकिन सतीन मानी ना भोले की बात कहीं पिता की अक्य में वो तुम बिना बुलाएं पहुच गएं राजा दक्ष सादर कर रहे थे सबका ही सम्माएं भोले के लिए ना रखा था लेकिन कोई अस्था बोली पिता को आपन ये तो अच्छा नहीं किया भोले का अपमान सती से गया था नहीं साहा कटू वचन फिर राजा दक्ष कुछ उन्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मात सती संग्स्यू संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दूपी ना तीजे हो बुले ना होनी तो बलवान है लेकिन होकर ही रहती अपने प्राणों की माता सती ने दे दिया हूती देखा जो सब देवों ने करने लग द्राही मा ना जाने अब क्या होगा इस स्रिष्टी का अंजा सुगन दोडे दोडे फिर भोले के पास आये हवन कुंड में कूदी माता रहे बतलाए खुल गया तीसरा नेत्र भोले क्रोध में है आये जलती हुई सती को फिर हाथों में लिया उठाए लेकिन जलती हुई सती तांदों दिखलाते हैं पामन कथा सुनाते हैं माता सती संगस्यू संभू जब ब्याहर चाते हैं पम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना बिर जे हो भूले ना तुम हो ना तु के ना तीरी जे हो भूले ना स्यूके टांडों से कापे हैं भकतों तीनों लो प्रम्हा बोले विश्णों से इसे आप ही सकते रो माता सती जलती हुई जब तक है भूले के हार क्रोध की ज्वाला भूले की मुस्किल होनी है सार विश्णू जी ने सोच समझ कर एता खेल रचाया दिया सुधर सन छोड सती को टुकडों में विखराया इक्यावन जगहों पे माता सती के अंग विखरे चक्ति पीठ के नाम से जाने चाते हैं तब से लेकिन भोले सांत नहीं फिर भी हो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुके ना इजय हो लेना तुम हो ना तुके ना इजय हो लेना वीर भत्र और काली का बोले ने किया निर्मार बोले जांकर करो तूर जो दक्षि किया अभिमार यजय करो विध्वन से काट के सीस भी तुम लाओ स्यू निंदा जिसने भी सुनी है उसको सबक सिखाओ वीर भत्र और काली ने किया फिर मैसा ही काओ किया यक्विध्वन से और फिर दक्षि का काम तमाओ सभी देव ताए कत्रित हो स्यू की सरण में आए हुआ गोर अपराद छमा इस भोलिक की जाए करो तक्ष को माफ आप भोले कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना तीजे हो लेना तुम हो ना तु के ना तीजे हो लेना आकिर भोलेने देवों की विंतिली है मार सब देवों को माफ किया और दक्ष को जीवन दार राजा दक्ष ने फिर भोले कोशी से जुकाया है एहंकार मेरा आपके आगे टिक नहीं पाया है फिर तो राजा दक्ष कभी मोयक संपूर हुआ सुव विवाह का ये किस्सा भी अब तो पूर हुआ डीयस पाल ने गाया सत्ता वक्ती भाओं से फोजी सुरेस ने लिखना सुरों किया न महुश्वाए से मेरी क्या ओकात आप मेरी कलम चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सु संभू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं